नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम क्लास नाइन Social Science में मैप वर्क पर चर्चा करेंगे। सीबीएसई के सिलेबस के अनुसार हिस्ट्री से मैप आपका दो नंबर का आएगा, जिसमें दो चैप्टर आपको दिए गए हैं जहां से वो आपसे मैप के बारे में क्वेश्चन पूछेगा। चैप्टर फर्स्ट है आपका फ्रेंच रिवॉल्यूशन। फ्रेंच रिवॉल्यूशन के अंदर आपको चार स्थान दिए गए हैं, नानते, बॉर्डे, पेरिस और मार्सिले। इनके बारे में हम चर्चा पिछली वीडियो में कर चुके हैं। आज हम जो इसका नेक्स्ट चैप्टर है socialism in Europe. Socialism in Europe के अंदर ये आपसे मुख्य देश जो विश्व युद्ध के अंदर शामिल थे फर्स्ट world war के अंदर, जिसमें सेंट्रल पावर्स के अंदर जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और तुर्की, इन इनमें से एक पॉइंट पूछेगा आपसे, या और आपसे एक पॉइंट आपको जो है वो अलाइड पावर्स में, इसमें फ्रांस, इंग्लैंड, रशिया और यूएसए, इनमें से कोई एक। तो कुल मिलाकर जो है हिस्ट्री से दो नंबर का मैप आता है और पूरी पूरी संभावना होती है कि मैप आपका वो इसी चैप्टर से ही पूछता है। इन्हीं देशों में से कोई दो स्थान आपको दे देगा और पूछेगा कि ये स्थान कौन से हैं, इनके नाम बताइए। तो हम विश्व के मानचित्र के अंदर देख लेते हैं कि ये स्थान कौन सा देश कहाँ पर है। जैसे हम पहले मित्र राष्ट्रों की जो हमारी अलाइड पावर्स हैं उनके बारे में चर्चा करते हैं। यहाँ आपको दिखाई दे रहा है नंबर एक पे ये फ्रांस, ये फ्रांस बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। नंबर दो पे यहाँ पे आपको ये इंग्लैंड दिया गया है। नंबर तीन पे यदि हम बात करें तो यहाँ पर नंबर तीन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ ये रशिया है, रूस। और यदि हम नंबर चार की बात करें, यहाँ जो ये पर्पल कलर में आपको दिखाई दे रहा है ये है आपका यूएसए, अमेरिका। तो ये हमारे मित्र राष्ट्र थे, इनमें से आपसे पूछ सकता है वो, और या आपसे पूछेगा वो सेंट्रल पावर्स के बारे में। सेंट्रल पावर्स में आपको पता है जर्मनी, यहाँ पर ये जर्मनी देखिए यहाँ पर है ये जर्मनी। उसके बाद यहाँ पर ये ऑस्ट्रिया है, इधर ऑस्ट्रिया, इधर ये हंगरी। और जो चौथी कंट्री है इसके अंदर वो यहाँ पर ये है तुर्की। तुर्की पहचान क्या है, नीचे भूमध्य सागर और ऊपर काला सागर, उनके बीच में ये तुर्की बना हुआ है। तो प्यारे बच्चों, मुझे आशा है कि आपको ये सारे स्थान याद हो गए होंगे। आप इनको दोबारा रिवाइज़ करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा। मैं आपको जो एग्ज़ाम के अंदर मैप में आपसे पूछेगा उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं एक बार। ये देखिए मैप आपको ऐसे मैप देगा वो, उसमें आपसे दो स्थान पूछेगा। जैसे यहाँ पर आपको ए और बी करके, ए आपको जैसे स्थान दिया गया है, ए ये स्थान पूछा गया है, तो ये स्थान कौन सा है आपका? इंग्लैंड। आपको इस तरीके से यहाँ पे इंग्लैंड भरना है। और बी स्थान देखिए, ये जो बी स्थान आपसे पूछा गया है, ये स्थान है आपका जर्मनी। ये कौन सा आपका? जर्मनी। इस तरीके से आपसे ये मैप पूछेगा। तो मुझे आशा है कि आपको ये स्थान समझ में आ गए होंगे और मैप में आपको भरना कैसे है ये भी आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।